Welcome to education Darshan. आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल एजुकेशन दर्शन में बहुत बहुत स्वागत है। आज हम लोग केमिस्ट्री के कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक्स के बारे में जानेंगे। ऐसे तो बहुत सारे टॉपिक्स हैं जो आपके एग्ज़ाम में आते हैं, पर कुछ ऐसे टॉपिक्स इंपॉर्टेंट होते हैं जिन्हें आप पढ़ करके जाओ और जो आपको एग्ज़ाम में देखने को मिल जाए। तो हम आज बात करने वाले हैं कुछ ऐसे टॉपिक्स के बारे में जिसमें कन्वर्जन होता है। तो कुछ ऐसे प्रोसेस है जिसमें कन्वर्जन होता है, यानी कि सॉलिड का लिक्विड में, लिक्विड का वेपर में, फिर वेपर का सॉलिड में, वेपर का लिक्विड में, इस तरीके से कन्वर्जन होता है। तो सबसे पहले हम जो कन्वर्जन वाला जो प्रोसेस है वो सबसे पहले हम देखेंगे, तो वो होता है हमारा वेपोराइजेशन। वेपोराइजेशन, ठीक है। तो वेपोराइजेशन में क्या होता है, जैसे कि आप कोई भी सब्सटेंस ले लो, मान लो कि वो सॉलिड फॉर्म में है या वो लिक्विड के फॉर्म में, तो जब उसे आप हीट करते हो, जब उसे आप गर्म करते हो, ठीक है, अगर आपने साइंस पढ़ा होगा पहले, आप ज़रूर कुछ बहुत ध्यान में होगा आपको, तो ये ट्रायंगल जो बना होता है इसका मतलब होता है इसे हीट प्रोवाइड करना, ठीक है। तो सॉलिड या लिक्विड को आप जब गर्म करते हो तो वो वेपर में कन्वर्ट होता है, वेपर में। तो इस प्रोसेस को कहा जाता है वेपोराइजेशन। जब कोई भी सब्सटेंस या वो सॉलिड हो या लिक्विड, इन दोनों फॉर्म में अगर वो हो, किसी भी फॉर्म में हो, और वो कन्वर्ट होकर जब वेपर में कन्वर्ट हो जाता है, बदल करके वेपर हो जाता है, तो उसे कहते हैं हम लोग वेपोराइजेशन, ठीक है। अब हम लोग आगे बात करते हैं सब्लिमेशन के बारे में। सब्लिमेशन, तो सब्लिमेशन क्या होता है? तो ये ऐसा है सब्लिमेशन में कि आपने बहुत बार देखा होगा कि सब बहुत तरह के चेंजेस होते हैं। तो इसमें आपका क्या होता है कि ये जो सॉलिड सब्सटेंस होता है, सॉलिड, वो सीधा वेपर बन जाता है। जो सॉलिड होता है, सॉलिड, वो डायरेक्टली वेपर बन जाता है इस प्रोसेस में। एक ऐसा प्रोसेस है कि ये सॉलिड जो है कन्वर्ट होकर वेपर बन जाता है। और क्या होता है कि जब इस वेपर को आप ठंडा करते हैं तो ठंडा करने के बाद ये वापस जो था, यानी कि अगर आप इस सॉलिड को वेपर बना रहे हैं तो ये हो सकता है कि जब वो कूल डाउन होगा, ठंडा होगा, तो ये वेपर वापस फिर सॉलिड में कन्वर्ट हो सकता है, ठीक है। यानी कि ये कन्वर्टेबल भी है और ये रिवर्सिबल भी आपका प्रोसेस है, ठीक है। आगे देखते हैं हम लोग। अब हम बात करते हैं क्रिस्टलाइजेशन के बारे में। क्रिस्टलाइजेशन ये क्या होता है, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। ये कभी भी किसी सब्सटेंस को इम्प्योर फॉर्म से प्योर फॉर्म में निकालने में बहुत काम आता है। इस मेथड को जनरली सेपरेशन और प्योरिफिकेशन के लिए यूज़ किया जाता है। जो भी सॉलिड सब्सटेंसेस होते हैं उन्हें अलग करके निकालने में बहुत काम आता है। इसमें क्या होता है कि जो इम्प्योर सॉलिड होता है, इम्प्योर सॉलिड, ठीक है, मैं फिर से आपको बताता हूँ, इम्प्योर सॉलिड, ये सॉलिड होता है लेकिन इम्प्योर फॉर्म में होता है, इम्प्योर सॉलिड।
इसे क्या किया जाता है, ये मिक्सचर में होता है या किसी ना किसी चीज़ के साथ ये पहले से बना हुआ रहता है। जैसे कि आप ये कह सकते हैं कि वो किसी सब्सटेंस में इस तरीके से मिला हुआ है कि उसका वो मिक्सचर बना हुआ है, तीन चार चीज़ें मिल करके मिक्सचर है वो। तो उससे पहले क्या किया जाता है, उससे पहले हीट किया जाता है। और हीट करने के लिए क्या किया जाता है, उसमें सूटेबल अमाउंट ऑफ सॉल्वेंट डाला जाता है। सॉल्वेंट के रूप में सॉल्वेंट वो होता है जो लिक्विड फॉर्म में होता है, यानी कि सॉल्वेंट के रूप में आप यहाँ वाटर भी डाल सकते हैं, अल्कोहल भी डाल सकते हैं, ठीक है, आप यहाँ पे कुछ भी चीज़ें डाल सकते हैं। या सॉल्वेंट के रूप में आप वाटर डाल सकते हैं, एच टू ओ, या अल्कोहल डाल सकते हैं, अल्कोहल, एसीटोन डाल सकते हैं आप, एसीटोन, बहुत तरह की चीज़ें आप डाल सकते हैं यहाँ पे, ठीक है। तो इन सभी चीज़ों को डाल करके इसे हीट किया जाता है और जो सॉल्वेंट डाला जाता है तो उसके बॉइलिंग, बॉइलिंग पॉइंट तक इसको हीट किया जाता है। फिर क्या होता है, जो सॉल्यूशन जो हीट हो जाता है उसे फिर फिल्टर कर लिया जाता है। फिल्टर करने के बाद जो सॉल्यूशन हटा दिया जाता है, सॉल्यूशन हटाने के बाद जो सब्सटेंस बच जाता है वो थोड़ा गर्म होता है, उसे फिर ठंडा होने दिया जाता है और रूम टेम्परेचर में ही रख दिया जाता है। फिर जैसे वो ठंडा हो जाता है तो जो प्योर सॉलिड होता है वो एक क्या बोला जाए, क्रिस्टल के रूप में एक पत्थर के आकार का एक शेप लेकर के वो बैठ जाता है, ठीक है। फिर इसे फिल्टर करके सुखा दिया जाता है, जिससे कि फिर प्योर जो सब्सटेंस होता है वो निकल जाता है। तो ये रहा पूरा क्रिस्टलाइजेशन मेथड प्रोसेस, ठीक है, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। और बात जैसे कि सेपरेशन के लिए कुछ और भी चीज़ें यूज़ की जाती हैं, जैसे कि फ्रैक्शनल क्रिस्टलाइजेशन होता है, ये भी यूज़ किया जाता है, ठीक है। अब आगे हम लोग देखते हैं कंडेंसेशन। ये बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि एग्जाम में बहुत बार ईजी चीज़ें भी पूछ ली जाती हैं, ये बहुत ज़्यादा टफ नहीं है पर पूछ लिया जाता है। तो ये क्या प्रोसेस है? तो एक ऐसा प्रोसेस है जिसमें वेपर कन्वर्ट होकर लिक्विड में बदल जाता है, ठीक है। तो ये जो प्रोसेस है इसमें वेपर आपका लिक्विड स्टेट में कन्वर्ट हो जाता है, तो इसे हम कहते हैं कंडेंसेशन, ठीक है। एक और चीज़ हम देखते हैं यहाँ पे बहुत इंपॉर्टेंट है, हॉर फ्रॉस्ट। बहुत से लोगों ने शायद नाम ये पहली बार सुना होगा, ये पहली बार वो सुन रहे होंगे, पर ये बहुत कुछ अलग नहीं है। मैंने आपको सब्लिमेशन बताया था, सब्लिमेशन तो ये ऑपोजिट है सब्लिमेशन का, ऑपोजिट ऑफ सब्लिमेशन, ठीक है, सब्लिमेशन की ऑपोजिट है। तो सब्लिमेशन में मैंने क्या बताया था? सब्लिमेशन में मैंने ये बताया था कि जो सॉलिड चेंज हो करके अपने स्टेट को चेंज करके वेपर में कन्वर्ट हो जाता है, उसे कहते हैं हम सब्लिमेशन, उस प्रोसेस को हम सब्लिमेशन कहते हैं। तो यहाँ पे होता है उल्टा। इस हॉर फ्रॉस्ट में क्या होता है कि ये जो मेथड है इसमें आपका जो वेपर होता है वो कन्वर्ट होकर सॉलिड में बदल जाता है। ये जो आपका वेपर है, वेपर ये आपका सॉलिड में बदल जाता है, ठीक है, उसे हम क्या कहते हैं, हॉर फ्रॉस्ट। ये ध्यान रखेंगे, हॉर फ्रॉस्ट में वेपर से सॉलिड में कन्वर्जन होता है।
अब हम बात करेंगे डिस्टिलेशन के बारे में। डिस्टिलेशन ये क्या होता है? ये भी बहुत एक इंपॉर्टेंट प्रोसेस है। ये एक प्रोसेस है जिसमें किसी लिक्विड को वेपर में कन्वर्ट किया जाता है बाय हीटिंग। हीटिंग हीट करके इसे लिक्विड को वेपर में कन्वर्ट किया जाता है, फिर इसे कंडेंस करके वापस फिर लिक्विड में कन्वर्ट कर दिया जाता है। यहाँ ध्यान से सुनिएगा क्या हो रहा है यहाँ पे। पहले लिक्विड को वेपर में कन्वर्ट किया जा रहा है हीट करके, उसके बाद उस वेपर को कूल करके, ठंडा करके, बाय कूलिंग क्या किया जा रहा है, वापस लिक्विड में कन्वर्ट कर दिया जा रहा है। ठीक है, ये दो चीज़ें यहाँ पे हो रही हैं। पहले लिक्विड से वेपर किया जा रहा है, फिर कंडेंस करके वेपर को वापस लिक्विड में बदल जा रहा है ठंडा करके, और इस तरीके से फिर क्या हुआ यहाँ पे कि ये डिस्टिलेशन हो गया। तो डिस्टिलेशन क्यों किया जाता है, तो मैं आपको बताता हूँ। जैसे कि कोई दो सॉल्यूशंस हैं, किसी दो लिक्विड को मिला करके सॉल्यूशन बनाया गया, तो उन दोनों लिक्विड्स को अलग करने के लिए ऐसा किया जाता है। जैसे कि आप समझ सकते हैं कि मान लीजिए कोई एक सॉल्यूशन है, वो जैसे कि मैं आपको बताता हूँ, जैसे आप ये समझ सकते हैं कि कॉपर सल्फेट है, उसे किसी सॉल्यूशन के साथ मिला दिया गया, मान लीजिए अल्कोहल के साथ मिला दिया गया, ठीक है। तो उसमें क्या हो रहा है कि दो तीन सॉल्यूशन और भी कुछ आप मिला लो, उसमें आप क्या करोगे, जैसे एच सी एल, जैसे मैंने कहा अल्कोहल मिला हुआ है उसमें, आप उसमें वाटर भी मिला लो। तो इन तीनों चीज़ों को अलग-अलग वहाँ पे डाला गया है। फिर आप इसमें क्या करेंगे कि इस तरीके से गर्म करेंगे लिक्विड को, फिर उसे आप ठंडा करेंगे, तो ये आपको सेपरेशन में हेल्प करेगा डिस्टिलेशन। ठीक है, एक इम्पॉर्टेंट प्रोसेस और है सेडिमेंटेशन। सेडिमेंटेशन एंड डिकैंटेशन, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रोसेस है। इसमें एक आपको एग्जांपल मिलेगा कि एक बकेट है, एक बाल्टी है, उसमें पानी है, साथ ही में वहाँ पर मिट्टी डाला हुआ है, मिट्टी या कीचड़ डाला हुआ है, ठीक है। तो ये सेडिमेंटेशन और डिकेंटेशन ऐसी चीज़ों में किया जाता है जिसमें एक होता है आपका लिक्विड और एक दूसरा जो सब्सटेंस होता है वो इनसॉल्युबल होता है, यानी कि वो पानी में या उस सॉल्वेंट में नहीं घुल सकता है। तो इसमें क्या किया जाता है, जैसे कि मान लीजिए आप उस बकेट में, उस बाल्टी में पानी रखी हुई है, साथ में उसमें कीचड़ या मिट्टी डाली गई है, तो वो तो घुलेगा नहीं। तो उसमें क्या किया जाता है कि इसको कुछ समय के लिए छोड़ दिया जाता है। कुछ समय के बाद छोड़ने के बाद क्या होता है कि पानी जो होता है वो अपना ऊपर में रह जाता है और वो जो मिट्टी या कीचड़ होता है वो ज़मीन पे, यानी कि बाल्टी के निचली सतह पे जो सरफेस होता है उस पर बैठ जाता है जा करके, ठीक है। तो इस प्रोसेस को कहा जाता है सेडिमेंटेशन, ठीक है। जब पानी जो होता है ऊपर है या मतलब कि आपका जो कीचड़ या मिट्टी है वो नीचे आके बैठ जाए तो उसे कहते हैं सेडिमेंटेशन, उसे सेडिमेंट्स कहते हैं। जो आकर के नीचे बैठ जाता है उसे सेडिमेंट्स कहा जाता है और इस प्रोसेस को सेडिमेंट सेडिमेंटेशन कहते हैं।
और साथ ही साथ जो लिक्विड होता है जो ऊपर में बचा रहता है, ठीक है, उसे मतलब इस प्रोसेस में इस तरीके से सेट किया जाता है बीकर को या जिस भी इंस्ट्रूमेंट में आप इसे कर रहे हैं, तो ये दोनों चीज़ें अलग हो जाती हैं। हमने तो बकेट का एग्जाम्पल लिया। इसे क्या किया जाता है कि एक प्रोसेस किया जाता है, एक एक्सपेरिमेंट किया जाता है, इसमें ये दोनों चीज़ें अलग हो जाती हैं, मिट्टी अलग हो जाता है और पानी अलग हो जाती है, ठीक है। तो ये पानी जो बच जाता है आपका उसे कहा जाता है डिकैंटेशन, और जो मिट्टी जो आपकी अलग हो जाती है उसे कहा जाता है आपका सेडिमेंटेशन, ठीक है। अब देखेंगे हम लोग फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन ये क्या होता है, ये भी बहुत अच्छा एक मेथड है। फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन ये बिल्कुल डिस्टिलेशन से मिलता जुलता है, इसलिए इसका नाम रखा गया फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन। तो ये फ्रैक्शनल क्यों नाम रखा गया? क्योंकि इसमें फ्रैक्शन यानी कि बांटा जाता है, एक ऐसा कॉलम यूज किया जाता है फ्रैक्शनेटिंग कॉलम, जो जैसे कि आप दो सॉल्यूशंस में से अलग कर, डिस्टिल करने का मतलब होता है कि दो चीज़ें या तीन चीज़ें मिली हुई हैं उन्हें आप अलग करो, ठीक है। तो इस तरीके से क्या किया जाता है कि इसमें अलग किया जाता है, लेकिन इसमें एक कॉलम का यूज़ किया जाता है फ्रैक्शनेटिंग कॉलम, जो दो चीज़ों को तीन चीज़ों को अलग अलग कर देता है। तो इससे बहुत सारी चीज़ें, जैसे कि मान लो आप पेट्रोल डीजल का सॉल्यूशन है उससे अलग करना है तो उससे आप कर सकते हो, और भी चीज़ें अल्कोहल के साथ में कोई और अगर लिक्विड है तो उसे आप अलग कर सकते हो। तो इन सभी चीज़ों में आप ये फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन को यूज़ कर सकते हैं, जिसमें किन्हीं दो चीज़ों को, किन्हीं दो लिक्विड्स को अलग किया जा सकता है जिसकी बॉइलिंग पॉइंट्स अलग है, ठीक है। अब एक लास्ट है इवापोरेशन, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट होता है। इवापोरेशन आपको पता होगा कि गर्मियों के दिनों में जो हमारे जो घड़ों के पानी, जो घड़ों सुराहियों, इन सभी के पानी का जो क्या होता है, ठंडा हो जाता है। ये उन सभी में जो पानी रखा जाता है वो ठंडा होता है। तो ये क्या होता है इवापोरेशन? तो एक ऐसा प्रोसेस होता है जिसमें लिक्विड को रूम टेम्परेचर में उसके वेपर्स में कन्वर्ट किया जाता है, जिसे इवापोरेशन कहते हैं, ठीक है। इससे ठंडा भी होता है, जिस घड़े में आप पानी रखते हो उस घड़े का पानी ठंडा हो जाता है गर्मियों के समय में। तो ये सभी रीजंस होते हैं, इवापोरेशन की वजह से ही वो पानी ठंडा हो जाता है, ठीक है। तो इतने सारी चीज़ें यहाँ पे हुई। एक और चीज़ यहाँ पे मैं आपको बताता हूँ, फिल्ट्रेशन। फिल्ट्रेशन तो नाम से आप सुन रहे हो कि फ़िल्टर करना पड़ता है यहाँ पे, ठीक है। जो अशुद्धियाँ होती हैं, जो इम्प्योरिटीज़ होती हैं, उसे अलग किया जाता है, साफ़ किया जाता है फिल्ट्रेशन में, ठीक है। ये बहुत ईजी चीज़ है, इसलिए मैं आपको नहीं बता रहा था। तो इतनी सारी चीज़ें यहाँ पे हैं जो आपको एग्ज़ाम में देखने को मिल सकती हैं। एक और जो है जैसे कि क्रोमेटोग्राफी, क्रोमेटोग्राफी ये क्या होता है? क्रोमेटोग्राफी इंपॉर्टेंट है। तो क्रोम, क्रोमो जो यहाँ पे है, क्रोमो, इसका जो क्रोमा है इसका मतलब ही होता है कलर। ये जो क्रोमा है, C H R O M A, chroma, इसका मतलब होता है कलर यानी कि रंग। तो ऐसा एक प्रोसेस है जिसमें कलर किया जाता है, एक ऐसा प्रोसेस जिसमें कि इस कलर किया जाता है, कलर वगैरह डिज़ाइन किए जाते हैं जिस तरीके से भी। तो ये चीज़ें होती है क्रोमेटोग्राफी, ठीक है।
तो इस तरीके से केमिस्ट्री की कुछ इंपॉर्टेंट जो Processes थी और जो कुछ सेपरेशन वाली जो प्रोसेस थी वो हमने आज देखी। हम अपने नेक्स्ट वीडियो में बहुत अच्छी चीज़ें और देखेंगे जो एग्जाम्स के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, आपके C D S, C A P F exams के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। साथ ही साथ और भी जितने कॉम्पिटिशन के एग्जाम हैं उनमें अगर साइंस के क्वेश्चन किए जाते हैं तो उनमें भी ये बहुत इंपॉर्टेंट है। तो इन सभी चीज़ों का आपको यूज़ हो सकता है और एग्जाम में आपको देखने को मिल सकते हैं इनसे क्वेश्चंस। तो हम आगे जो भी क्वेश्चंस देखेंगे, जो भी टॉपिक्स देखेंगे वो बहुत जल्दी देखेंगे। आप हमारे चैनल के साथ जुड़े रहें आप। Thank you friends, thanks for watching. जय हिंद।